ओके, इसके बाद जो अगली कैटेगरी आंट्स की होती है वो है सोल्जर्स। आंट्स में से कुछ क्या होती है, ये इनकी ड्यूटीज़ डिवाइड की गई हैं। जैसे वर्कर, इनका काम, वर्कर आंट्स का काम है फूड सर्च करके लाना। अब सोल्जर्स जो हैं, soldiers have separate barracks, soldiers के भी अपने अलग अलग रूम्स जहाँ पर वो रहते हैं अलग अलग होते हैं। No one go to each others quarters. अब जितने भी ये अलग अलग हैं, जैसे सोल्जर्स आंट हैं जो सोल्जर प्रोटेक्ट करती हैं वॉचमैन के तरह, जो घर की देखभाल करते हैं, एंड वर्कर्स हैं, क्लीनर्स होते हैं जो साफ सफाई वाले, नेवर हार्म ग्रब्स। ये क्या करते हैं, ये जितने भी कैटेगराइज किए एक दूसरे के क्वार्टर्स, एक दूसरे के रूम्स में, एक दूसरे के जहाँ पर रहने के वहाँ नहीं जाते हैं, ये अपने अपने रिजर्व क्वार्टर, रिजर्व रूम्स में ही रहते हैं। और ये कभी भी जो ग्रब्स हैं, यंग वंस, इनको हार्म, इनको नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। The queen is the mother of entire population of the colony. इसको कॉलोनी कहा जाता है, इनके जो ग्रुप झुंड है, तो इस पूरे कॉलोनी की जो मदर होती है वो होती है queen ant. Okay, and has pair of wings. जो क्वीन, बाकी जो आंट्स हैं उनके विंग्स नहीं होते हैं, लेकिन जो क्वीन है उसके पास पेयर ऑफ विंग्स होता है, ठीक है ना, विंग्स उनके उसके होते हैं। But bites them off after its wedding flight. लेकिन जब ये जो क्वीन आंट है अपनी वेडिंग फ्लाइट के दौरान, वेडिंग शादी फ्लाइट, वेडिंग फ्लाइट के दौरान ये क्या करती है, उसके बाद अपने उन विंग्स को तोड़ देती है, उन, उन विंग्स को आ, क्या करती है, उनको बाइट्स देम ऑफ, उनको हटा देती है, वो हट जाते हैं। ओके <clears throat> ओके, अब यहाँ से देखते हैं, queen ant goes to meet male ant. जब क्वीन आंट, आप इसको uh, समझ सकते हैं कि वेडिंग्स uh, रिलेट कर सकते हैं। Queen ant goes to meet, जब ये मेल आंट से मीटिंग के लिए जाती है ड्रोन, मेल आंट को क्या बोला जाता है, drone. In hot summer day, high up, ऊपर उड़ के, इन द एयर, एयर में। ओके, उसके बाद जब ये वापस दोबारा अर्थ पे नीचे आती है तो ये अपने विंग्स उनको क्या कर देती है, just bites them off. Okay, then lay eggs, उसके बाद ये एग्स देती है। Eggs hatch and grubs come out, उनमें से क्या निकलते हैं, ग्रब्स निकलते हैं। सोल्जर्स गार्ड देम, अब वो जो ग्रब्स हैं उनको गार्ड कौन करने का काम कौन करता है, सोल्जर्स आंट्स जो होती हैं वो करती हैं। Then also carry them for daily airing, और सोल्जर्स आंट की ही जिम्मेदारी होती है उन ग्रब्स को रोज बाहर एयरिंग, हवा में, फ्रेश एयर में ले जाना, एक्सरसाइज करवाना, सनशाइन करवाना, ये सोल्जर्स के आंट्स की ड्यूटी होती है। टू और थ्री वीक्स लेटर, दो से तीन हफ्ते बाद, ग्रब्स बिकेम कुकून्स, ये कुकून्स बन जाते हैं। And lie without food और एक्टिविटी फॉर थ्री वीक्स, और बिना फूड और एक्टिविटी के फिर थ्री वीक्स तक ये ऐसे ही रहते हैं। देन कुकून ब्रेक्स, फिर एक कुकून जो है ब्रेक्स होता है एंड परफेक्ट आंट्स अपेयर, उसके बाद ये परफेक्ट आंट बन जाते हैं। Okay, and then now it's time to teaching and training. जब ये परफेक्ट आंट्स बन जाते हैं तो अब इनकी ट्रेनिंग होती है, टीच इनको सिखाया जाता है। सो, इनको कौन सिखाता है? इनको सोल्जर्स हैं वो सिखाते हैं, वर्कर्स आंट्स हैं वो सिखाते हैं, इनको इनको भी सिखाया जाता है। और फिर ये भी अपनी अपनी ड्यूटीज़, इनमें से कोई वर्कर आंट्स होंगे, कोई सोल्जर्स होंगे, इस तरह से इनको डिवाइड, इनको ड्यूटीज़ डिवाइड की जाती हैं। इसके बाद आंट हिल्स जो है, सॉरी आंट हिल्स में जो है, इसमें कुछ अदर क्रीचर्स भी रहते हैं, जैसे बीटल्स है and lesser breeds of ants. Ants की कुछ ब्रीड होती हैं जो बहुत कम है, वो भी यहाँ रहती हैं। ग्रीन फ्लाई यहाँ रहती है, इनके साथ इनके आंट हिल्स में और भी क्रीचर्स ये रहते हैं। Why ants allow their these alien creature to their home. अब जो आंट है वो इन एलियन, एलियन मीन्स जैसे हमारी अर्थ है, यहाँ पर कोई बाहर दूसरे प्लेनेट का है तो वो एलियन है। इनके घर में जो बाहर से कोई और है, आंट्स तो रह सकती हैं लेकिन कोई और है तो वो एलियन है। इन एलियन क्रीचर्स को, इनको ये क्यों अलाउ करती हैं यहाँ रहना? इसका रीज़न है बिकॉज कुछ रीजंस हैं। Some give them pleasant smell, कुछ उनको क्या देते हैं, प्लीजेंट स्मेल देते हैं ये क्रीचर्स। एंड सम जूसेस, कुछ उनको जूसेस देते हैं। एंड सम आर पेट्स, और कुछ ऐसे होते हैं जैसे उनके यहाँ पेट्स होते हैं, लाइक कैट और डॉग फॉर ह्यूमंस। जैसे ह्यूमन बींग्स जो हैं वो अपने घर में पेट्स रखते हैं, कैट और डॉग, ऐसे ही कुछ इनके पेट्स होते हैं, कुछ इनको प्लीजेंट स्मेल देते हैं, कुछ इनको जूस देते हैं। ओके, ग्रीन फ्लाई है जैसे आंट्स काव, ग्रीन फ्लाई जो आंट की आ, काव है, जैसे ह्यूमंस जो हैं उनके आ, पास जैसे काव होती है, ऐसे ग्रीन फ्लाई यहाँ पर काव एज अ काव, जैसे ह्यूमंस की काव होती है ऐसे इनके पास रहती है as a pet. Ants train it to give honey dew like cow milk, और जैसे ह्यूमंस के घर में काव होती है वो उससे दूध निकालते हैं, ऐसे ही ये भी आंट्स ग्रीन फ्लाई को ट्रेन करते हैं हनी के लिए, शहद इनसे इनको मिलता है एज अ पेट रखने के बाद। Things should learn humans by ants, और आंट्स जो हमारे टीचर हैं हमें ह्यूमंस को इनसे क्या सीखना चाहिए? Hard work, sense of duty, discipline, cleanliness, care for young, छोटों की देखभाल करना, loyalty to the land where they live, और उस जगह जहां हम रहते हैं उसके लिए लॉयल होना, ये हमें सिखाया जाता है। Okay, so this was the explanation of this chapter, a short summary. Okay, this will help you and after this you will do the words meaning.